शांति। फ्रेंड्स देखिए, जब हम कभी किसी स्टॉक में हम इन्वेस्ट करते हैं, और इन्वेस्ट पहली बात तो यह है कि कम से कम लॉन्ग टर्म के लिए हमें करना चाहिए, कम से कम चार से पाँच सालों के लिए। तो हमें क्या देखना होता है कि एक तो कंपनी हमारी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग हो, साथ ही साथ जो है एक उसका फ्यूचर हो, फ्यूचर में बहुत ही अच्छा ग्रो उसका होने वाला हो, तो ऐसी कंपनियों में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए। और देखिए इस समय जो है सबसे ज़्यादा जो tranding में है वो है ईवी और साथ ही साथ ड्रोन बिजनेस। तो दोनों बिजनेस एक ऐसे बिजनेस हैं ये जो इन फ्यूचर बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छी ग्रोथ दिखाने वाले हैं। तो इसी सेक्टर से हम आज तीन तीन स्टॉक आपको ऐसे बताने वाले हैं जिनकी फ्यूचर में ग्रोथ बहुत तकड़ी होने वाली है, बहुत शानदार ये ग्रोथ दिखाने वाले हैं। और देखिए अभी बहुत ज़्यादा इनके शेयर प्राइस भी बढ़े नहीं हैं, छोटी कंपनियां हैं, तो इन फ्यूचर जो है बहुत ही अच्छा ये ग्रोथ दिखा सकती है हमें। साथ ही साथ कहना चाहूँगा देखिए कि जब भी हम इन्वेस्ट करें तो कम से कम पाँच साल तो रखना ही चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि किसी शेयर को हम आज ख़रीदें तो वो कल बाई चांस नीचे आ जाए या हफ्ता भर नीचे चला जाए, दस दिन नीचे चला जाए, लेकिन एक लॉन्ग टर्म जो होता है चार पाँच साल में, इसमें ही कंपाउंड कंपाउंडिंग का जो है हमें लाभ मिल पाता है। यहाँ आपको पाँच से छः सालों में देखिए कई बार स्टॉक दस गुना बीस गुना भी होते हुए दिखाई देते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कौन से कंपनी है। देखिए पहली जो हमारी कंपनी है ये है रतन इंडिया इंटरप्राइजेज, और ये वाली जो कंपनी है हमारी, ये हमारी ई व्हीकल और साथ ही साथ जो ड्रोन है दोनों में बिजनेस करती है। इसकी जो एक सबसे बढ़िया जो इसका ब्रांड है रिवोल्ट बाइक है, ठीक है, रिवोल्ट बाइक आपने सुना होगा, तो ये इसकी बाइक है जो ईवी है पूरी तरीके से। इसी के साथ साथ देखिए ये जो है इसकी एक सब्सिडरी है रतन इंडिया पावर, इसके साथ इसमें इसने लगभग 24 परसेंट का स्टेक है इसका, तो पावर में भी लगभग काम करते हुए कंपनी दिखाई देती है। छः हज़ार सात सौ तिहत्तर करोड़ का एक मार्केट कैप है छोटा सा, उनचास का करंट प्राइस है और तीस इसका बावन वीक हाई सॉरी लो है और हाई है लगभग छियासठ रुपये का। बहुत सस्ता मिल रहा है, पी है पंद्रह रुपये बीस पैसे का, बुक वैल्यू चार रुपये की। तो एक अच्छा रिटर्न देखिए कंपनी का देखने मिल सकता है हमें, बहुत सस्ते पी पर इस समय मिल रहा है। और देखिए कंपनी जो है अभी 600 करोड़ रुपए रेज कर रही है, तो ये भी एक अच्छा एक साइन है कंपनी के लिए कि अपना ये जो है 600 करोड़ रुपए इकट्ठा करके फिर इससे कुछ ना कुछ अच्छा करने वाली है कंपनी। और देखिएगा यहाँ पर ई व्हीकल है इसका, ठीक है, साथ ही साथ ड्रोन, और ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी में भी काम करती है। नेक्स्ट कंपनी अपनी देख लेते हैं।
देखिए नेक्स्ट कंपनी जो है ward wizard innovation mobility limited, ये कंपनी का नाम है। इकहत्तर रुपये का इसका करंट प्राइस है और पहले भी इस पर हमने एक वीडियो बनाया था, उस समय ये कोई पचास के आसपास था, तो अभी जो है इकहत्तर पे चल रहा है और तीन परसेंट की इसमें कल ग्रोथ भी आपको देखने को मिली है। और देखेंगे आप इसका एक ब्रांड है जोए, जो कि ई बाइक है, जोए नाम से इसने निकाल रखी है ये, और व्योम इनोवेशन, ठीक है, ये दो जो हैं इनके बहुत अच्छे प्रोडक्ट हैं, मार्केट में चल रहे हैं। कंपनी जो है सिर्फ 1800 करोड़ की कंपनी है, सिर्फ 1800 करोड़। इकहत्तर का करंट प्राइस, 101 हाई और सैंतालीस का लो, दो रुपये चौवन पैसे बुक वैल्यू और पी है एक सौ बहत्तर। ये थोड़ा महंगा मिल रहा है, इसमें थोड़ा सा वेट किया जा सकता है, जब नीचे आ जाए तो इसको ख़रीदा जा सकता है। और डिविडेंड भी देती है कंपनी, इतनी छोटी कंपनी होने के बाद छोटा सा एक डिविडेंड, आर ओ ई उन्नीस परसेंट और आर ओ सी सत्ताईस परसेंट का है। तो ये कंपनी भी इन फ्यूचर बहुत अच्छी ग्रोथ दिखा सकती है हमें, इसमें भी बहुत अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिलेगी। देखिए अगर इसका तो हम अगर प्रॉफिट ग्रोथ भी देखें तो पिछले पाँच सालों से दो सौ पचासी परसेंट का रहा है सी ए जी आर और एक हेल्दी डिविडेंड पे आउट इसने बना रखा है और गुड क्वार्टर इसका एक आने वाला है। बुक वैल्यू से थोड़ा हाई है सत्ताईस गुना, लेकिन इसको नीचे आने पर थोड़ा हम खरीद सकते हैं, तो बहुत शानदार है। अगर देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो सत्तर परसेंट है प्रमोटर्स के पास, थोड़ा सा एफ I I के पास और पब्लिक के पास है लगभग उनतीस पॉइंट इकसठ परसेंट। और ये देखिए जो हमारा ई वी है उसमें तो काम करती ही है, साथ ही साथ रेफ्रिजरेटर वगैरह में भी काम करती है, एल ई डी टी वी ये बनाती है, एल्काइन वाटर प्योरीफायर और एयर प्योरीफायर भी ये बनाती है। तो बहुत अच्छी कंपनी है ये, इसका मॉडल बहुत अच्छा मुझे नज़र आता है, बहुत ही बढ़िया ग्रोथ है इसकी हो सकती है। और एक जो है ये टू व्हीलर की जो इसकी यूनिट है, जिसमें कि ये पहले एक लाख बना रहे थे, कैपेसिटी एक लाख थी, अब चार लाख हो गई देखिए, ठीक है। तो चार लाख की कैपेसिटी ये ले आए हैं यहाँ पर बना के। तो देखिए अब देख लेते हैं हमारी लास्ट कंपनी जिसका नाम है ग्रेव्स कॉटन लिमिटेड। एक सौ इक्यावन का प्राइस है और अभी लाइव मार्केट चल रहा है, एक परसेंट की तेज़ी के साथ कंपनी ट्रेड कर रही है। और देखने से लगता है कॉटन या ऐसा लगता है कि मतलब टेक्सटाइल कंपनी होगी, लेकिन ये टेक्सटाइल कंपनी नहीं है। आप नीचे देखिए, ये Greaves Cotton is engage in manufacturing of engines, तो इंजन ये बनाती है, engine application and trading of power tiller, तो पावर टिलर जो होते हैं वो बनाती है, spare relative to engine, engine के स्पेयर बनाती है और साथ ही साथ इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाती है ये। देखिए अभी जो है इसका जो मार्केट शेयर है वो साठ से पैंसठ परसेंट थ्री व्हीलर के डीजल इंजन से आता है, लेकिन अभी जो है फ्यूचर में अब ये ईवी की साइड ज़्यादा ध्यान कर रहे हैं, तो ईवी में ये अब आने वाले हैं।
ईवी में बहुत अच्छी ग्रोथ ये दिखाएंगे। देखिए मार्केट कैप है चौंतीस सौ करोड़ का, एक सौ इक्यावन का करंट प्राइस, दो सौ उनसठ इसका हाई है और एक सौ उनतीस लो है, तो बिल्कुल लो पर ये मिल रहा है। छियासठ की बुक वैल्यू है, शानदार। इन्होंने जो है इस बार देखिए पचास हज़ार, पचास हज़ार ई वी इन्होंने सेल किए हैं, जो कि सेकंड लार्जेस्ट हैं इंडिया में, और इस साल बहुत अच्छी ग्रोथ इन्होंने दिखाई है। एक देखिए सेल्स ग्रोथ 52% की रही है इनकी और प्रॉफिट ग्रोथ चार, चार सौ ग्यारह परसेंट की। कंपनी के पास रिजर्व हैं चौदह सौ पचासी करोड़ के, लेकिन कर्जा बिल्कुल भी नहीं है, लगभग इक्यानवे करोड़ का है। तो चौंतीस सौ पैंतीस सौ करोड़ की कंपनी है, तो बहुत ज़्यादा कर्जा नहीं है, ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर हम देखें तो वो भी शानदार नज़र आता है। लगभग पचपन परसेंट प्रमोटर्स के पास, चार परसेंट एफ I I और डी I I के पास लगभग साढ़े सात परसेंट, पब्लिक के पास बत्तीस परसेंट है लगभग। तो दोस्तों ये जो तीन स्टॉक हैं इसमें लॉन्ग टर्म के लिए एक व्यू देखा जा सकता है, एक पोजीशन बनाई जा सकती है मेरे हिसाब से। बाकी बाकी आप जो अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपना एक बार एनालिसिस ज़रूर कर लें। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।